अच्छा चिठा में आज सबसे पहले बात रूस के राश्टपती वलादिमिर पुतिन के एक लाख सैनिकों की करेंगे जिन्होंने यूकरेन के खारकिव में ऐसा हमला किया कि जेलिंस्की को बड़ा सदमा लगा है पिछले 24 घंटे में पुतिन की फॉज चुन चुन कर यूकरेन की सेना से क्राइमिया का बदला ले रही है पुतिन के इस ट्रिपल अटाक में एक लाख सैनिकों के साथ साथ 900 टैंक भी यूकरेन को रौंद रहे हैं स्टॉम सेट के हमले शुरू चाहे यूकरेन की सेना के जनरल हो या फिर नैतों के 31 देशों के जनरल कोई भी गूस के दूपानी हमलों को रोप नहीं पा रहा है चाहर जून से शुरू हुआ रूस के खिलाफ यूकरेन का काउंटर अटाक 45 दिन या कहें कि डेड़ महीने बाद भी रूसी सेना को यूकरेन के पूरवी और दक्षनी इलाकों से ख़देर नहीं पाई है ऐसे भयानक हालातों के बीच यूकरेन के जनरलों को जो खुफिया जानकारी मिली है उसने जैलन्सकी के साथ साथ नैटों के भी होश पुड़ा दिये है योक्रेन के कमांडर और जनरलों ने चेतावनी दी है कि पुतिन ने बेहद खुफिया तरीके से योक्रेन के खारकियों इलाके में स्टॉम Z के तहब हमले शुरू कर दिये हैं हम आपको आगे बताएंगे कि आखिर क्या है पुतिन का स्टॉम Z हमला लेकिन आप इतना जान लीजिए कि पहली बार पुतिन के सबसे माहिर एक लाक सैनकों ने खारकियों इलाके पर हमले शुरू कर दिये हैं खारकियों में उतारे रूस ने एक लाक सैन रूस के स्टॉम Z हमलों की दीवरता का आप इसी से अंदासा लगा सकते हैं कि महिस 24 गंटे के अंगड़ रूसी सेना ने खारकियों इलाके के लीमन और कोपियांस्ट में एक हजार टैंकों के साथ हमला किया है दावा किया जा रहा है कि रूस के एक हजार टैंकों को T90, T72, T80 टैंकों से हमने शुरू किया है रूस का दावा है कि योकरेन ने काउंटर अटैक के लिए जिन सैनिकों और खातक हथियारों को खारकियों में भीजा था उससे रूस अगले 72 घंटे में पूरी तरह से तबाह कर डालेगा रूस के स्टॉर्म जेट हमलों में 1000 टैंकों का पुतिन की सेना पहली बात इस्तिमाल कर रही है 1000 टैंकों से पुतिन का हमला नाटो देश लिथुआनिया में नाटो के 31 देशों की मीटिंग में जेलन्सकी को भरोसा दिला गया था कि रूस के घातक हमलों से बचाने के लिए योक्रेन को हर तरह के घातक हथियार दिया जाएंगे अमेरिका, प्रिटर, जर्मनी और फ्रांस ने तो यहां तक दावा किया था कि रूस की सेना और उसके हथियार बुरी तरह से तबाह हो रहे है इसलिए अब रूस ज्यादा घातक हमले योक्रेन पर नहीं कर पाएगा योक्रेन के जनरल भी लंबे चोड़े दावे कर रहे थे कि योक्रेनी सेना ने 17 महीने से ज़ादा की जंग में रूस के 2.5 लाग सैनी को गुमार डाला है लेकिन देखिए 350 सुवर किलोमीटर में फैले योक्रेन के खार के इलाके पर पुतिन ने अपनी सेना से ट्रिपल अटैक शुरू कर दिया है हैरानी की बात तो ये है कि रूस ने स्टॉर्म जेट हमलों पर कोई बड़ा दावा नहीं किया है बलकि योक्रेन के जनरल और कमांडर दावा कर रहे हैं कि रूस के स्टॉर्म जेट हमले शुरू हो गये है पहले हम आपको दिखाते हैं कि आखित रूस के स्टॉर्म जेट हमले हैं कि स्टॉर्म जेट के हमले शुरू योक्रेन के कमांडरों की छेतावनी के मताबिक रूस ने योक्रेन के खारकेव इलाकों में ट्रिपल अटेक शुरू कर दिये हैं रूस की सेना ने खारकेव के लीमान और कोपियंस्क पर हमले शुरू किये हैं स्टॉर्म जेट के तहट पुतिन के पहले अटैक में एक लाग सैनिक और 900 टैंक शामिल है जो लीमान और कोबियांस को रौनते हुए आगे बढ़ रहे हैं। जानकारों के मताबिक इस वक्त रूस की सेना पूर्व और दक्षर इलाके को खास तोर से टार्गेट कर रही है। खारकीव में 900 टैंक और एक लाग सैनिकों से हमलार रूस ने इसलिए भी किया है ताकि योक्रेन के सबसे अडवांस और ठादक खत्यारों को दबा किया जा सकी। स्टॉर्म जेट के हमले शुरूर। हैरानी की बात तो ये है कि रूस ऐसे वक्त में खारकीव इलाके पर हमले तीज कर रहा है। हमले के रूसी रक्षा मंत्राले के प्रवक्ता इगोर कोना शेंकों ने रूस हमले पर खुल कर बायान दिया है। शिल्ड पूरो से भागे योक्रेन के जन रहा है। पूरो से दक्षण तक विछले 24 से 36 गंटे के अंदर रूसी सेना हैं। योक्रेन सेना पर भारी पड़ती जा रही है। हारते और पिठते योक्रेन के हालत देखकर अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटे, चर्मनी, पोलन जैसे नेटो देश भी योक्रेनी सेना के गाउंटर अटैक को लेगर बेहत नाराज होने लगे हैं। योक्रेन अपने युद में नैटो को जान बूच कर इतना फसा रहा है, ताकि नैटो को रूस के खिलाब सीधा युद करने के लिए मजबूर होना पड़े। रूस ने जिस तरह से योक्रेन के खारकेों में ट्रिपल अटैक किये हैं, वो हैरान करने वाले हैं। एक लाग सैनिकों के साथ लगबग एक हजार टैंकों से हमला, नैटो और योक्रेन के होश उड़ाने वाला साबित हो रहा है। अब आप ये भी देख लीजे कि रूस का तोप खाना और रॉकेट आर्मी किस तरह से खारकेव इलाके में हमले कर रही है। रूसी सेना ने 350 वर किलोमेटर में फैले खारकेव शहर और कस्पों पर ट्रिपल अटैक किया है। एक लाग सैनिकों के साथ 900 टैंक के अलावा रूस के तोप खाने ने खारकेव के चीतरे उड़ा कर रख दिये हैं। चानकारी के मताबिक लेमन, कोपियांस्क में रूस ने 555 टोपों से हमले शुरू कर दिये हैं। जबकि रूस की रॉकेट आर्मी 370 MLRS रॉकेट सिस्टम से दिन रात हमले कर रही है। खबर के मताबिक रूस के तोप खाने और गौकेट आर्मी ने खारकेव के लीमन और कोपियांस्क में योक्रेणी सेना को तबाह करके रख दिया है। इन इलाखों का रूसी सेना ने वही हाल किया है जो ओदेशा और मिकोलाइब का किया है। दक्षिन पूरो से भागे योक्रेण के जन्राइब। बेशक योक्रेण के पास बैतरीन खुफिया इंफोट और नेटवर्क मजबूट है। लेकिन पुतिन जैसे लड़ाके के सामने नैटो और योक्रेण पानी मांग रहे हैं। रूस के स्टॉम सेट हमलों को लेकर योक्रेण में हरकम मच गया है। क्योंकि पुतन ने डेड़ महीने पहले ही कह दिया था कि रूस के सात लाख रेजर्ब सैनिक जब योक्रेण पर जारों तरफ से हमला करेंगे तो योक्रेण को कोई बचा नहीं पाएगा। रूस ने तो दावा कर दिया है कि उसकी सेना उत्तर पूर्वी खार की उक्षेत्र के एक महतोपूर रेलवे जंचन को पियांस की दिशा में दो किलो मीटर तक आगे बढ़ गई है। कि योक्रेणी सेना ने पूरों में बखमूद के पास नई बढ़त हासिल की है। खैरानी की बात यह है कि बिचले 6 हथों से योक्रेण बखमूद से रूसी सेना को ख़दिर नहीं पाया है। और अब योक्रेण के पूर्वी और रदक्शनी एलाको पर पोथन के ट्रिपल आटेक भी शुरू हो गया है। हलाकि जेलंस्की अभी भी चीत के दावी कर रहे है। व्सी, розумієте, дуже чітко, максимально чітко, що російські сили на наших південних та східних землях व्कलादाएटे उसी, ची मोज़ों व्ते, शब जुपिनिते नाशे वोईनीवी, कोजना तीस्चा मेटर प्रासुवाने वपरेद, कोजन उस्विख, कोजना नाशी ब्रिगादी जस्लूगोए नव्दैशनीश, उसी, खो यदे ना श्टूर्म. जानकारी के मताबिक, रूस ने 10 दिन पहले ही खार के उपर एस टॉम-जेड हमलों की तैयारी शुरू कर दी थी. इसका सभूत आपिन तज़्वीरों में देख सकते हैं, इस वक्त रूसी सेना के जनरलों और लीडरस में युद्ध करने की जबरदस्ट भूप जाक गई है। रूस को एसास हो चुगा है कि नैजुल योफेन को हच्यार से ज़ादा कोई मदद नहीं कर पाएगा। इसलिए आप रूस में अगले 10 दिन में योफेन के पूरवी और दक्षणी इलाकों पर पूरी तरह से कबजा करने का प्लैन बना लिया है। जहां रूसी सेना बड़ा हमला करने की तैयारी कर रही है। दोलर का इंस्ट्रूमेंट वारुजोनने बर्ड़बे आ पडरुगों उनिसकाज़ अनी परज़ड़ाइट सम्नेने व नदेजनस्टी अमेरिकान्सके वालुते का स्टॉम जेट के हमले शुब योकरेन के खिलाफ अचानक एक लाग स्टैनिकों को खार क्यूं में उठारना पुतिन की बहुत बड़ी गणी दी है अब मजबूरी में योकरेन को अपने रिजर्ब सैनिकों को जंग में उतारना पड़ेगा ऐसा करने पर योकरेन के बहुत ज्यादा सैनिक रूस के स्टॉम जेट हमलों में बारे जाएंगे ऐसे हालात में नैटों के सामने एक ही विकल्प रह जाएगा कि योकरेन की जमीन से नैटों रूस के खिलाफ चंग शुरू करे और अगर नैटों ऐसा करता है तो फिर पुतिन के हाथ पूरी तरह से खुल जाएंगे फिर पुतिन नहीं देखेंगे कि रूस के आतक मिसाइलें इस्तिमाल कर रहा है या फिर परवाणों फ़म इसलिए पुतिन के स्टॉंप सेथ हम ले जोकरेन के लिए काल बनते जा रहें